Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे अपन दिल्ली चुनाव के ओपिनियन पोल के बारे में, जो कि एबीपी सी वोटर ने अपने सर्वे के अनुसार जारी करके सबसे बड़ा और रोचक ओपिनियन पोल ला दिया है, जिससे जनता तो हिली है, साथ ही साथ पार्टियों में भी खलबली मची है। तो अभी हम आपको इस बड़े सर्वे के ओपिनियन पोल की संपूर्ण जानकारी बताएंगे और अब की बार बताएंगे कि आपकी दिल्ली में क्या आप आएगा फिर से या फिर कमल या फिर यहां पर कांग्रेस का कब्जा होगा। तो अभी हम आपको दिल्ली चुनाव के ओपिनियन पोल की संपूर्ण की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में बताएंगे, तो इसलिए आप वीडियो देखते रहिएगा पूरा का पूरा। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपकी और हमारी मेहनत का फल लाइक और शेयर के बटन पर ही डिपेंड रहता है। और साथ ही साथ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि आपको आगे भी इसी प्रकार की हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी हम बात करते हैं दिल्ली चुनाव के ओपिनियन पोल के बारे में, जिसके अनुसार आपको ये बता देते हैं कि दिल्ली में अब की बार किसकी सरकार बनेगी और अब की बार दिल्ली की जनता का आखिरकार क्या है मूड दिल्ली चुनाव 2020 को लेकर। तो दोस्तों दिल्ली की कुल मिलाकर है यहाँ पर सत्तर विधानसभा सीटें और इनकी आज के आंकड़ों के अनुसार बात करते हैं और एबीपी सी वोटर के सर्वे के अनुसार हम बात करते हैं तो आपको ये बता रहे तो अब की बार भारतीय जनता पार्टी को यहां से आठ सीटें मिल सकती है, यानी कि सत्तर में से आठ सीटों पर बीजेपी का कमल खिल सकता है और मोदी का जलवा मात्र आठ सीटों पर ही सिमट सकता है। अब की बार भी दिल्ली में यानी कि अब की बार फायदा पांच सीटों का होगा, लेकिन आठ सीटों पर बीजेपी को संतुष्ट करना पड़ेगा। और वहीं कांग्रेस पार्टी की हम बात करते हैं तो कांग्रेस पार्टी का अब की बार खाता खुलेगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी भी बहुत ही पिछली पार्टी नजर आएगी, यानी कि कमजोर पार्टी नजर आएगी। और कांग्रेस पार्टी को अब की बार सत्तर में से दिल्ली में तीन सीटें मिलेगी और तीन सीटों पर कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से ढेर हो जाएगा। ये बहुत ही बड़ा आकलन किया है एबीपी सी वोटर ने और एबीपी सी वोटर के सर्वे के अनुसार अब की बार आपकी दिल्ली में आप पार्टी फिर से आने वाली है और आप पार्टी को कुल मिलाकर अब की बार सत्तर में से उनसठ सीटें यानी कि उनसाठ सीटें मिलने वाली है, जो कि यहां पर पिछली बार की सीटों से आठ सीटें कम होने वाली है, लेकिन फिर भी आपका कब्जा जो है दिल्ली में होने वाला है। और फिर से आम आदमी पार्टी यानी कि अरविंद केजरीवाल की पार्टी जीत कर पूरी तरह से बहुमत लेकर सरकार बने वाले, बनाने वाली है दिल्ली में फिर से। और दिल्ली चुनाव 2020 में एक बार फिर से आपका जलवा कामयाब होगा और पूरी तरह से आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। ये बहुत ही बड़ा आकलन एबीपी सी वोटर के अनुसार हो चुका है और एबीपी सी वोटर का ये मानना है कि अब की बार अरविंद केजरीवाल को मुख्यमंत्री चाहते हैं यहाँ की जनता लगभग सत्तर फीसदी, तो वहीं बीजेपी को चाहती है मात्र बारह फीसदी और वहीं इसके अलावा पांच फीसदी कांग्रेस को और तेरह फीसदी जो है अन्य दलों को चाहती है यहाँ की जनता।
सीएम पद पर यह बड़ा आकलन भी मुख्यमंत्री पद को लेकर किया है। यहाँ पर एबीपी सी वोटर ने और एबीपी सी वोटर के अनुसार बताया जा रहा है कि दिल्ली में फिर से आम आदमी पार्टी का परचम लहराएगा, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी को करारी हार मिलेगी और कांग्रेस तो बुरी तरह से मात खाएगा आम आदमी पार्टी से। तो इस प्रकार से यह दिल्ली चुनाव 2020 का पहला बड़ा और सटीक ओपिनियन पोल निकल के सामने आ चुका है, जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बनेगी और ना ही कांग्रेस की सरकार बनेगी, बल्कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको ये संपूर्ण जानकारी अच्छी लगी है और आप भी चाहते हो कि अरविंद केजरीवाल एक बार फिर से दिल्ली में सरकार बनाए और दिल्ली का फिर से विकास करवाए, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ जो है अपने भाइयों बहनों मित्रों के पास इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में आ रहे घंटी के निशान को भी दबा दीजिए। तो आप सभी का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।